Welcome to Times Punjab show Golden Talks with Shipra. खुदा की फुर्सत में एक पल आया होगा, खुदा की फुर्सत में एक पल आया होगा, जब उसने आप जैसे प्यारे इंसान को बनाया होगा। ना जाने कौन सी दुआ कबूल हुई हमारी, ना जाने कौन सी दुआ कबूल हुई हमारी, जब उसने आपको हमसे मिलवाया होगा। जी हाँ, अभी जो हमने शेरो शायरी की, यह अल्फाज हमारे तो बिल्कुल भी नहीं है। यह अल्फाज हैं मिस्टर विजय दादू के, उनकी वाइफ के लिए, मिसेस रेनू दादू के लिए, जो फोर्टीएथ वेडिंग एनिवर्सरी सेलिब्रेट करने जा रहे हैं और उनकी इन खुशियों में शामिल होने के लिए हम भी आज यहाँ पे आए हैं और Times Punjab की एंटायर टीम आज उन्हें अपनी तरफ से विश करेगी। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए आपको मिलवाते हैं इस ब्यूटीफुल से कपल से और जानते हैं उनकी वेडिंग एनिवर्सरी किस तरह से वो इस बार सेलिब्रेट करने वाले हैं और उनकी कुछ मेमोरीज को हम ज़रूर याद करेंगे और उनसे पूछेंगे कुछ खट्टे और मीठे से सवाल।
कभी रात दिन हम दूर थे, दिन रात का अब ये साथ है। वो भी इत्तेफाक की बात थी, ये भी इत्तेफाक की बात है। कभी रात दिन हम दूर थे। Thank you
जी हाँ, जैसे कि हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि आज हम पहुंचे हैं मिस्टर विजय दादू के घर उनकी फोर्टीएथ वेडिंग एनिवर्सरी सेलिब्रेट करने। तो चलिए अब हम आपको मिलवाते हैं मिस्टर विजय दादू और उनकी वाइफ मिसेस रेनू दादू से और जानते हैं 40 इयर्स का मैरिड लाइफ का एक्सपीरियंस उनका कैसे रहा। Hello sir, welcome to Times Punjab TV. और सबसे पहले एंटायर टीम की तरफ से आप दोनों को बहुत बहुत शुभकामनाएं वेडिंग एनिवर्सरी की।
thank you very much. तो मैडम आज 40 साल हो गए, 10 फरवरी 1980 को हमारी शादी हुई थी, वो हमारे लिए बहुत खुशी का दिन था। आज 10 फरवरी 2020, 40 साल हो गए पूरे। <clears throat> फॉरेन में इसे रूबी वेडिंग एनिवर्सरी कहते हैं, जो कि 40 साल की होती है। इंडिया में लोग ज़्यादा 50 साल से मनाते हैं, हम लोग <clears throat> इंडिया में ज़्यादा लोग 50 साल की बनाते हैं, हम लोग फॉरेन में लोग जो है 40 साल के बनाते हैं। 40 साल का जो हमारा ये अपना मैरिज एनिवर्सरी का पीरियड है, बहुत अच्छा गया, बहुत अच्छा मेरी वाइफ ने साथ दिया है। हम शादी के बाद हनीमून के लिए श्रीनगर गए थे, उसके बाद हमारे कई फॉरेन के टूर भी लगे, दुबई भी गए और हमारा एक ब्रदर इन लॉ न्यूजीलैंड में रहते हैं, वो उनके पास भी गए। जब मेरी शादी हुई तो मेरी बठिंडा में शादी हुई थी, तो एक ही जगह मेरे सोहरे थे, इन लॉज थे। उसके बाद मेरे इन लॉज अब चार जगह पे हो गए हैं, one in New Zealand, one in America, one in Canada, one still in Bathinda. तो बहुत ही, ही मेरे जो अपना ब्रदर इन लॉ बहुत प्यार करते हैं। उधर हमारे जीजा जी, हमारे सिस्टर्स जो मैक्सिमम हमें हमेशा ही कोऑपरेट करते रहते हैं हर चीज़ के लिए भी, आप जो है हमारे माता पिता का भी ध्यान रखते हो और हर हर तरह की वो मेरे को शाबाशी देते हैं भी आप काम करते हो। इसमें मेरी वाइफ का रोल भी बहुत ज़्यादा है, वो भी इस तरह सारे तरह का काम करते हैं। मेरे जो ब्रदर इन लॉ है ना, उनको एक बात हमेशा रहती है कि जब कभी मैं अपनी वाइफ की तारीफ़ करता हूँ ना भी मेरे रेनू इज़ वेरी गुड, वो एक ही जवाब देते हैं, बहन किसकी है। ना तो वो इसकी तारीफ़ करते हैं ना मेरी करते हैं, वो अपनी ही करते हैं, बहन किसकी है। तो वो they are very jolly persons. Now we are going to celebrate our fortieth marriage anniversary in Dubai with all our brothers and sisters. तो we are very thankful to you. तो हमने वो ट्वेंटी फिफ्थ जो मैरिज एनिवर्सरी है वो ऑस्ट्रेलिया में मनाई थी। वो वो भी हमारा बहुत ब्यूटीफुल प्रोग्राम था, बहुत अच्छा प्रोग्राम था। उसके बाद मैं इसको दुबई भी लेके गया, दुबई भी हम घूम के आए। और मैं तो कम से कम अपने बिज़नेस टूर में भी 25 से 30 कंट्री जा चुका हूँ। मेरा काफ़ी बिज़नेस टूर में जाना रहता है इस तरह से।
तो सर हम कह सकते हैं कि आप लकी कह सकते हैं कि आप अपने आप को कि आप ब्लेस्ड हैं इतने हँसते खेलते परिवार से, इन लॉज की साइड से भी और पेरेंटल साइड से भी। तो चलिए मैम अब आपसे पूछते हैं, एक चीज़ आप हमें मेंशन कीजिए, आपका जैसे हम देखते हैं कि मैरिज और जब हमारा एंगेजमेंट होती है उसके बीच में थोड़ा सा गैप भी पड़ जाता है, तो उस टाइम पीरियड के बारे में कुछ बताइए कि आप कितनी बार मिले, बिकॉज आजकल तो हम देखते हैं कि <laughs> आप कितनी बार मिले?
नहीं, हम नहीं मिले।
आप एक बार भी नहीं मिले?
भी नहीं मिले, नहीं नहीं।
तो फिर उस टाइम पीरियड पे मोबाइल फोन्स भी नहीं होते थे, तो लैंडलाइन पे भी थोड़ा सा मेंशन करना चाहेंगे, क्या बातें करते थे आप?
लैंडलाइन पे बात हुई। हाँ, <laughs> वो तो बस आप क्या हाल है, क्या हाल है, अब तो बातें भी नहीं इतनी आती थी। हाँ हाँ।
बातें भी नहीं आती थी। सर आप, आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं ये कहना चाहूँगा जी, 22 दिसंबर 1979 को हमारी एंगेजमेंट हुई थी, 10 फरवरी उन्नीस सौ अस्सी को शादी होगी। गैप आप समझ लो बीच में 40-50 दिन का ही था। टेलीफोन पे बात हुई, once I went to Shimla for my business, और मैंने वहाँ से फ़ोन किया इसको शिमला से, तो she was very impressed and amazed कि आपने शिमला जाके भी मेरे को फ़ोन किया है। ये ऐसी बातें चलती रहती थी, टेलीफोन पे बात हो जाती थी। लेकिन Throughout the life she is very lucky for me और ऑलवेज साथ देती है, मेरा भी पेरेंट्स का भी सभी तरह का साथ देती हैं। मेरे इन लॉ, ब्रदर इन लॉ, मेरे ब्रदर जीजा जी वगैरह जो सारे ही हमारे यहाँ, मेरे यहाँ दो ब्रदर भी रहते हैं लुधियाना में भी, तो सारे का ही मेल जोल हमारा बना हुआ है। और शादी के टाइम पे हमने बहुत इंजॉय किया। शादी यहाँ लुधियाना में ही हुई थी और कई तरह के प्रोग्राम जो है ना मतलब हमारे ब्रदर इन लॉ बनाते हैं। मैं सबसे अपने ब्रदर जो सबसे बड़े बड़े ब्रदर हैं सतीश पाल बांसल जी, उनके पास हम न्यूजीलैंड में भी गए थे। वो एक महीना हम वहाँ लगा के आए थे, तो बहुत उन्होंने हमें एंटरटेन किया। अभी हमारा और भी कुछ जगह जाने का प्लान है। फर्स्ट वही दुबई दुबई जा रहे हैं ये सेलिब्रेट करने के लिए।
ओके सर, चलिए फ्लैशबैक में जाते हैं, थोड़ी सी मेमोरीज और चेरिश करना तो बनता ही है, आज अपनी एनिवर्सरी सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो सर शादी के बाद आपको याद है आपने मैम को सबसे फर्स्ट मूवी कौन सी दिखाई थी?
फर्स्ट मूवी तो नहीं याद, फर्स्ट
नट नटवर लाल।
देखिए ये मैम को याद है। चलिए मैम आप बताइए कौन सी मूवी?
नटवर लाल।
मिस्टर
नटवरलाल।
हाँ हाँ।
तो कैसा एक्सपीरियंस रहा, क्योंकि शादी से पहले तो आप मिले नहीं, शादी के बाद फर्स्ट मूवी का एक्सपीरियंस कैसा रहा?
बहुत अच्छा। बहुत अच्छा था।
बठिंडे देखी
बठिंडा हम गए थे जब मतलब फेरा डालने तो वहाँ देखी थी वो।
मैम और कुछ क्या कहना चाहेंगे, कोई मेमोरीज आप अपनी शेयर कीजिए शादी के बाद।
आ, वो शादी के बाद की जो शादियों की जो डोली आई, जो फर्स्ट डे मैं इसको लंच खिलाने के लेके लेके गया first quality restaurant में।
quality quality restaurant
Lunch date in quality restaurant.
हाँ हाँ बहुत उस समय वो पॉपुलर होता था, ये रेस्टोरेंट होता था।
तो
फिर आ, ऐसे ही कई मेमोरीज याद आती रहती हैं, नहीं आती भी। तो कुछ जो है ना हमने मतलब टाइम टू टाइम हमारे चार पांच दोस्त बहुत थे, वो मतलब एवरी वीक या एवरी टू और थ्री डेज़ के बाद किसी ना किसी का घर खाना होता था हमारा। हमारी तीन दोस्तों की शादी इकट्ठी हुई थी, एक दस फरवरी को मेरी, अट्ठाईस जनवरी को मेरे दोस्त की है कि एक उन्नीस फरवरी को। हम तीनों लोग ही, तीनों कपल ही इकट्ठे श्रीनगर गए थे।
देखिए सर की मेमोरी कितनी शार्प है।
और हमारे जो हमारे दोस्त हैं वो 68 से हैं, आप समझिए बत्तीस और बीस ਬਵੰਜਾ साल हो गए, आज भी वो दोस्त हैं। व्हाट्सएप ग्रुप में आज भी वो शामिल हैं। हमारे जो पाँच छः दोस्त हैं ना, मतलब वो डेली हम डेली इन सेंस वीकली या फोर्टनाइटली हम मिलते हैं।
तो चलिए सर, हाँ बिल्कुल। चलिए मैम आप बताइए कि इतना टाइम पीरियड आपने जो स्पेंड किया, फोर्टी इयर्स ऑलमोस्ट हो गए हैं, तो अ, कैसे आपका टॉप सीक्रेट क्या रहा होगा एक बैलेंस्ड मैरिड लाइफ बनाने का, कि आप ज़्यादा एग्रेसिव नेचर के रहे हैं उस टाइम पीरियड पे या सर रहे हैं? तो
सर रहे हैं।
सर रहे हैं तो कभी नाराज़ होते थे तो कैसे मनाते थे आप?
बस मना लेते थे। हाँ चुप चुप रहो तो ठीक रहता है फिर हाँ, फिर अपने आप ठीक हो जाते हैं दो तीन दिन में।
मना लेते थे सर तो गाना गा देते। सर आप क्या कहना चाहेंगे, कैसी जर्नी रही मैम के साथ आपकी, कुछ और कुछ मोमेंट्स आप शेयर करना चाहेंगे जो आपको लाइफ टाइम याद रहने वाले हैं मैम के साथ स्पेशली?
वो मैम ने तो एवरी टाइम अपना बहुत बढ़िया पार्ट प्ले किया एवरी टाइम बच्चों के लिए भी और मेरा एक बेटा है एक बेटी है। My son is doing business with me my daughter is married at Agra. She has one son and one daughter. My uh, my son has one son, my grandson. तो he is also very intelligent Aarav Dadu. तो ये जो बच्चे आरव दादू जो हमारे घर में रहता है ना वो हमारे लिए समझो भी भगवान के बराबर है। वो he is eleven years old तो वो जितना प्यार ये करती है उसके बारे में ये बताएगी आपको क्या क्या खिलाती है क्या क्या।
चलिए मैम।
नहीं वो बहुत ज़्यादा मेरे को अटैच्ड है वो।
दादी के साथ ज़्यादा अटैच्ड है।
हाँ जी तो बहुत
आप और कुछ मेमोरी आप शेयर करना चाहेंगे उस टाइम पीरियड की फोर्टी इयर्स में? कोई ऐसा मोमेंट हो जो आपको हमेशा याद रहा हो कब?
इतना नहीं अब मेरे को
<laughs> तो चलिए अब सर मैरिज एनिवर्सरी तो आप सेलिब्रेट कर रहे हैं, मैम को दुबई लेके जा रहे हैं, तो अब हम चाहते हैं कि एक मैम के लिए गाना तो आपने गाया बहुत ब्यूटीफुल सा, एक अपीलिंग सा ब्यूटीफुल सा मैसेज भी दे दीजिए, विश कर दीजिए अपनी तरफ से मैम को वेडिंग एनिवर्सरी की।
वेडिंग वेडिंग एनिवर्सरी मैडम को विश यही है, जो चालीस साल निकाले हैं हमारे दस पंद्रह बीस साल जो भी बचे हैं इससे भी बढ़िया निकले और मैं जो पहले साथ देता इससे भी ज़्यादा साथ दूंगा अपनी मैडम का। तो ये तो पहले ही ज़्यादा दे रही है लेकिन ये मैं उससे भी ज़्यादा साथ दूंगा ताकि अंडरस्टैंडिंग में कमी कोई कमी ना आए।
ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है।
ज़रूरी है हमारी life.
मैम आप कैसे विश करना चाहेंगे सर को वेडिंग एनिवर्सरी की कोई भी विश, या आपकी तरफ से कोई आपके दिल में कोई बात हो जो आप सर के को कहना चाहते हो?
तो हम
चलो आज वैसे तो आप कहते ही होंगे पर्सनली, आज कैमरे के सामने भी कह दीजिए।
नहीं खुशी मतलब दोनों खुश रहें बिल्कुल बच्चों के साथ रहे सबका पूरा सबका।
ये सबसे अच्छा ये सबसे अच्छा मैसेज है टुगेदरनेस का।
हाँ जी।
तो सर हमारी एंटायर टीम की तरफ से आप दोनों को हम फिर से विश करना चाहेंगे और God bless you always with good health and wealth. तो आपने देखा ये था हमारे साथ एक बहुत ही ब्यूटीफुल वंडरफुल सा कपल जिन्होंने आज अपनी फोर्टी वेडिंग एनिवर्सरी सेलिब्रेट की Times Punjab की टीम के साथ और अपनी जर्नी शेयर की, कुछ खट्टे मीठे एक्सपीरियंसेस शेयर किए उस टाइम पीरियड के बारे में और यह भी शेयर किया कि शादी से पहले वो कभी <laughs> नहीं मिले।
Thank you very much.
होपफुली आपको बहुत अच्छा लगा होगा इस ब्यूटीफुल से कपल से मिलके। Thank you so much. Cameraman Amandeep के साथ शिप्रा पसरीजा, Times Punjab टीवी।